जी हाँ दोस्तों, आइए कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ प्रमुख खबरों को जल्दी से जान लेते हैं। देख लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले कॉमन खबर पर नजर डाल लेते हैं जो सभी को पता होना चाहिए। साथियों, हरियाणा के जो सरकारी विभाग है उनमें एक लाख से अधिक नियमित यानी कि जो परमानेंट पोस्ट है वो खाली पड़ी हैं। जी हाँ दोस्तों, हालात आप लोग देख लीजिए कितना सरकार काम कर रही है और कितने पद खाली पड़े हैं। इसमें कंप्लीट डिटेल दी गई है कि इस विभाग में कितने पद पर कर्मचारी काम कर रहे हैं, कच्चे कर्मचारी कितने हैं, पक्के कितने हैं। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है दोस्तों, यहाँ पर ये करीब सवा लाख जो अनुबंधित कर्मचारी हैं वो हरियाणा में अलग अलग विभागों में काम कर रहे हैं, जिसमें इन्होंने बताया है एक लाख पाँच हजार कर्मचारी लगभग कौशल रोजगार निगम लिमिटेड के साथ पंजीकृत हैं। इनमें से पंद्रह हजार स्वास्थ्य विभाग में, तेरह हजार बिजली विभाग में, आठ हजार शहरी स्थानीय निकाय विभाग में, आठ हजार के करीब ही साथियों जो कर्मचारी हैं वो जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी विभाग में और पाँच हजार जो हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण है एच एस वी पी उसमें कर्मचारी काम करें, जो कच्चे कर्मचारी की बात हो रही है। पाँच हजार विश्वविद्यालयों में कार्यरत हैं यानी कि यूनिवर्सिटीज में, और शिक्षा विभाग के साथ काम करने वाले पाँच हजार संविदा कर्मचारी कौशल रोजगार निगम के तहत पंजीकृत है, जबकि अनुबंध के आधार पर काम करने वाले चौदह हजार से अधिक अतिथि शिक्षक भी शिक्षा विभाग में काम कर रहे हैं। तो काफ़ी बड़ी संख्या में जो है हरियाणा में जो कच्चे कर्मचारी हैं वो काम कर रहे हैं और यही सारे के सारे जो लाखों कर्मचारी हैं पक्का करने की मांग लगातार किए जा रहे हैं, लेकिन सरकार है कि उसके कानों पर जूं नहीं रेंग रही है। कुल स्वीकृत पदों में लगभग साढ़े चार लाख के मुकाबले दो पॉइंट सात लाख नियमित कर्मचारी कार्यरत हैं, यानी कि जो अगर टोटल की बात करें तो साढ़े चार लाख के करीब पद हैं हरियाणा में जो परमानेंट पोस्ट हैं, लेकिन दो पॉइंट सात लाख नियमित कर्मचारी ही इन पर काम कर रहे हैं। इसमें इन्होंने बताया कि पिछले कुछ वर्षों में नियमित कर्मचारियों की संख्या में काफ़ी कमी आई है, जबकि जनसंख्या में वृद्धि तेजी से हो रही है। अखिल भारतीय राज्य सरकारी कर्मचारी महासंघ के अध्यक्ष सुभाष लांबा ने आरोप लगाया कि उन्नीस सौ अस्सी में हरियाणा सरकार में ने जो आंकड़ा दिया सवा करोड़ जो है जनसंख्या जो आबादी है उसके मुकाबले चार लाख कर्मचारी थे। जी हाँ, सवा करोड़ आबादी पर चार लाख कर्मचारी थे, जो अब लगभग दो पॉइंट नौ करोड़ की आबादी, यानी कि आबादी तो इतनी सारी बढ़ गई है लेकिन कर्मचारियों की संख्या घट गई है, जो घटकर दो पॉइंट सात लाख हो गई है। तो आप लोग देख पा रहे हैं किस तरह से अव्यवस्था यहाँ पर फैल रही है। तो इन्हीं हालात को देखते हुए सरकार को चाहिए कि इन कच्चे कर्मचारियों को पक्का करे या फिर साथ के साथ दोस्तों जो है इन कर्मचारियों में से जो पक्के हो सकते हैं पक्के करे और नियमित भर्ती भी की जाए। आगे देख लेते हैं यहाँ पर आउटसोर्सिंग कर्मचारियों को जी हाँ समय पर वेतन न मिलने पर यहाँ पर कर्मी करेंगे पुनः संघर्ष। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कर्मचारियों को जो कौशल रोजगार निगम के तहत भी लगे हुए हैं, काफ़ी सारे कर्मचारियों को आउटसोर्सिंग कर्मचारी जिसमें क्लर्क है, सहायक लाइनमैन है, ड्राइवर है इत्यादि को समय पर सैलरी नहीं मिल पा रही है, जिससे कर्मचारी यहाँ पर परेशान है। सरकार के सारे के सारे दावे हैं जो धराशायी होते हुए नजर आते हैं। धरातल पर जब हम देखते हैं कि बहुत सारे विभागों में कर्मचारी पहले की तरह जिस तरह से ठेकेदारी प्रथा में दुखी रहते थे सैलरी को लेकर, आज भी ऐसे के ऐसे दुखी हैं। तो कर्मचारियों ने पुनः संघर्ष यानी कि दोबारा से संघर्ष का रास्ता चुन लिया है कि भाई कम से कम व्यवस्था में ये सुधार करके ही मानेंगे। आगे देख लेते हैं, अपनी मांगों को लेकर कौशल रोजगार निगम के कर्मचारियों ने सिंचाई विभाग परिसर में किया है प्रदर्शन। तो यहाँ पर दोस्तों सिंचाई विभाग के परिसर में प्रदर्शन कर रहे हैं कौशल रोजगार निगम के कर्मचारी। तो ये कर्मचारी भी तीन महीने से वेतन न मिलने से परेशान हैं। आप लोग देख पाएंगे पिछले तीन महीनों से उनको वेतन नहीं दिया गया है। तो किस तरह से हालात डगमगाए हुए हैं, चरमराए हुए हैं कि तीन तीन महीने तक कौशल रोजगार निगम के कर्मचारियों को सैलरी नहीं मिल रही है। न तो विभाग ध्यान दे रहा है और न ही कौशल रोजगार निगम ध्यान दे रहा है, क्योंकि कौशल रोजगार निगम के कर्मचारी ही ये कहलाते हैं, जिस पर आज तक कोई भी संज्ञान नहीं लिया गया है। तीन बार ये वित्त विभाग को जो है रिक्वेस्ट भेज चुके हैं, लेकिन जो हालात हैं वो जस के तस हैं और कर्मचारियों को धरना देने को मजबूर होना पड़ रहा है इस भयंकर गर्मी में। इन्होंने बताया है कि नवंबर 2023 के वेतन से काटे जा रहे हैं, यानी कि पंद्रह सौ रुपये इनके जो है वेतन से काटे जा रहे हैं, लेकिन बावजूद उसके इनको चिरायु कार्ड नहीं मिल पा रहा, जो पाँच लाख रुपए का फ्री इलाज देते हैं आयुष्मान कार्ड, उसके लिए पैसे तो काट लिए लेकिन उसका लाभ इनको नहीं मिल रहा है। इधर फतेहाबाद से आप लोग देख पा रहे हैं, पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल कर्मचारी यूनियन की बैठक अधिकारी के रवैये से रवैये पर इन्होंने जताया है रोष। तो अधिकारियों के रवैये पर यहाँ पर इन्होंने रोष जताया है। भाई अधिकारियों का रवैया भी कई बार काफ़ी रूखा होता है, नकारात्मक होता है। कर्मचारियों की मांग है, जो परेशानी है, जो बात है, वो सुनने के लिए तैयार नहीं होते अधिकारी, तो जो है कर्मचारियों की समस्याएं अतिरिक्त बढ़ जाती हैं। कम से कम अगर अधिकारी बात भी सुन लेते हैं तो, तो भी थोड़ा सा संतुष्टि होता है कि कोई ना कोई उनको सुनने वाला है, लेकिन बहुत जगह पर ऐसा देखने में आता है दफ्तरों में अधिकारी ही सुनने के लिए तैयार नहीं होते। और यहाँ पर कैथल में आप लोग देख पाएंगे, शीघ्र सभी मांगों का समाधान नहीं हुआ तो आंदोलन तेज करेंगे। और यहाँ पर नगरपालिका कर्मचारी संघ दोस्तों सड़कों पर है, कैथल से यहाँ पर अपडेट आ रही है। और सिरसा में भी नगरपालिका के कर्मचारियों ने लंबित मांगों को लेकर प्रदर्शन किया है। तो नगरपालिका कर्मचारी संघ पूरे हरियाणा में प्रदर्शन के लिए तैयार है और सड़कों पर आने के लिए तैयार है। कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की मांग और जो पुराने जो इनकी मांगे हैं, जो पिछले साल, उससे पिछले साल एक और यानी कि 2022 में भी, 2023 में भी, अब 2024 चला हुआ है, इतने सारे समझौते हुए सरकार के साथ समझौते के साथ साथ इतने सारे आश्वासन दिए गए, लेकिन आज तक न तो किसी समझौते पर अमल हुआ, न ही कोई आश्वासन पूरा हुआ। तो कर्मचारी दोबारा से सड़कों पर उतर रहे हैं। चंडीगढ़ से देख लीजिए, खेल विभाग में आउटसोर्सिंग कर्मी की मौत से प्रशासक खफा, एक सौ इकसठ कर्मचारियों को वेतन देने का दिया निर्देश। तो आप लोगों को पता होगा, इस पर हमने भी अपडेट दी थी कि कर्मचारी हैं यहाँ पर जो खेल विभाग में चंडीगढ़ में साथियों, उन्होंने जो है सुसाइड कर लिया क्योंकि उनकी तीन महीने की सैलरी नहीं आई थी, आर्थिक रूप से तंगी का सामना वो कर रहे थे। न तो विभाग ध्यान दे रहा था, न ही ठेकेदार वगैरह जिसके भी जिम्मेदारी थी अधिकारी, वो ध्यान दे रहे थे। अब जाकर यहाँ पर कार्रवाई शुरू की है, तो अब भले ही इनको सैलरी तो दे दी जाएगी, लेकिन उस कर्मचारी को कौन लौटाएगा? ये तो किसकी ज़िम्मेदारी थी समय पर सैलरी न देना, किसकी कमी के कारण समय पर सैलरी नहीं आ पा रही थी, तो उस अधिकारी के खिलाफ भी कार्रवाई ज़रूर की जानी चाहिए किसकी वजह से ये सारी की सारी चीज़ें रुकी हुई थी। लंबे समय से कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं दिए जाने की आ रही थी शिकायतें, तो जो शिकायतें आ रही थी तो उन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई भी तो की जानी चाहिए, सिर्फ वेतन जारी कर दिया इससे काम नहीं चलता। आगे देख लीजिए, 2014 की पॉलिसी के तहत पक्के हुए कर्मचारियों को मिलेगी पदोन्नति। जी हाँ दोस्तों, कल ये चीफ सेक्रेटरी ऑफ हरियाणा की तरफ से लेटर जारी कर दिया गया था। इस लेटर पर हमने शाम को ही वीडियो बना दी थी। बता दें आप लोगों को, पूर्ववर्ती जो हुड्डा सरकार की विदाई से ठीक पहले पक्के हुए 5000 कर्मचारियों को सरकार ने ये राहत दी है कि अब उनकी जो है प्रमोशन हो सकेगी। यहाँ पर भी देख पाएंगे, हरियाणा में वर्ष 2014 में पॉलिसी के तहत रेगुलर हुए कर्मचारियों को मिलेगी पदोन्नति, यानी कि अब इनको प्रमोशन मिलेगी। लेकिन साथ में एक कंडीशन ये है कि कोर्ट में केस चला हुआ है, अगर कोर्ट का कोई भी डिसीजन आता है तो उसके हिसाब से इन चीज़ों को बदला जा सकता है, यानी कि कोर्ट के फैसले का इफेक्ट इस पर पड़ेगा प्रमोशन पर, अगर इनके पक्ष में आता है या फिर विपक्ष में आता है जो भी। तो 10 साल बाद 5000 कर्मचारियों की पदोन्नति का रास्ता साफ। शिक्षा विभाग ने भी 34 कर्मचारियों को सहायक पद से पदोन्नत किया है, तो इन कर्मचारियों को यहाँ पर यह लाभ मिलने जा रहा है, जो कि एक अच्छी बात कह सकते हैं। लंबे समय के बाद 10 साल काफ़ी हो जाते हैं, इतने लंबे समय से जो है ये संघर्ष भी कर रहे हैं और अब इनको थोड़ी सरकार ने राहत दी है, तो भविष्य में हो सकता है इनको कोर्ट की तरफ से भी कुछ राहत जो है मिलने की काफ़ी जो है उम्मीदें और ज़्यादा बढ़ जाएंगी। भाई जैसे जैसे थोड़ा सरकार की तरफ से सुविधाएं बढ़ेंगी तो कर्मचारियों को लाजमी है, भाई सारी चीज़ें देखने में आती हैं। जब आ, कोर्ट में केस चलते हैं तो वहाँ पर पॉइंटों को नोट किया जाता है, तो उन पॉइंटों के हिसाब से यहाँ पर हो सकता है इन कर्मचारियों को कोई ना कोई बड़ी राहत भविष्य में मिलते हुई नजर आए, जो कि इनके लिए प्लस पॉइंट होगा। तो ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। साथियों, अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.